गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे, चैप्टर सिक्स our food, यानी हमारा खाना, हमारा भोजन। तो जैसे हम सब जानते हैं कि हम ज़िंदा रहने के लिए खाना खाते हैं और हम खाना इसलिए खाते ताकि हम खाना खा के हमें एनर्जी मिल सके, जिससे हम अच्छे से खेल सकें और हमारा कोई भी वर्क कर सके। अगर हम खाना नहीं खाएंगे तो हमारा ना खेलने में मन लगेगा, ना किसी काम में मन लगेगा, हमें एनर्जी नहीं रहेगी तो हम कोई काम कर ही नहीं सकते। इसलिए खाना बहुत ज़रूरी है और खाना खाने से ही हम बड़े होंगे, मतलब खाना हमें बड़े होने में यानी कि ग्रो करने में हेल्प करेगा और हमें सारी बीमारियों से भी बचाता है। इसलिए खाना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ फूड, यानी भोजन के प्रकार। भोजन कितने टाइप्स के होते हैं? तो there are three types of food. तीन टाइप के फूड्स होते हैं। फर्स्ट है body building food, energy giving food and protective food. तो हम जानेंगे कि ये कौन-कौन से फूड्स होते हैं। तो फर्स्ट है बॉडी बिल्डिंग फूड्स। तो जो बॉडी बिल्डिंग फूड होता है उसमें ये इनमें प्रोटीन ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, इनमें प्रोटीन ज़्यादा होता है और जो हम खाते हैं वो अगर प्रोटीन वाला खाना हम खाएंगे तो हमारी बॉडी बहुत स्ट्रांग हो जाएगी, इसीलिए इनको बॉडी बिल्डिंग फूड भी कहते हैं। जैसे कि दूध, अंडा, मीट, चीज़, दाल, ये सब बॉडी बिल्डिंग्स फूड है। ये हम खाते हैं तो इनसे हमारी बॉडी बनती है, स्ट्रांग बनती है। और प्रोटीन जो है हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी होता है। जो आप जैसे आप ग्रोविंग चिल्ड्रन हो, बढ़ते हुए बच्चे हो, उनको ज़्यादा प्रोटीन की ज़रूरत होती है बड़ों से ज़्यादा। तो आप लोगों को ये चीज़ें खाना चाहिए जिससे आपकी बॉडी अच्छे से डेवलप हो सके, बॉडी स्ट्रांग बन सके। और सोयाबीन और मिल्क है होते हैं, उसमें भी प्रोटीन बहुत ज़्यादा होता है। तो हमें ये चीज़ें खाना चाहिए जिससे हमारी बॉडी स्ट्रांग हो। और जो ये प्रोटीन वाले फूड होते हैं, बॉडी बिल्डिंग फूड, ये ना हमारी जो हमें अगर चोट लग जाती है तो हमारे बॉडी में उस पार्ट को जल्दी से रिपेयर करते हैं, जो भी डैमेज पार्ट है जहाँ पे हमें चोट लगी है। तो इसलिए ये बॉडी बिल्डिंग फूड्स लेने चाहिए, यानी कि प्रोटीन वाले फूड लेने चाहिए। तो इनमें आते हैं दूध। नेक्स्ट है प्रोटेक्टिव फूड। प्रोटेक्टिव फूड वो फूड होते हैं जो हमें डिसीज से यानी कि बीमारियों से बचाते हैं। जो खाना खाने से हम यानी बीमारियों से बच सकते हैं उनको प्रोटेक्टिव फूड कहें, कहेंगे। Cereals, milk, greeny leaf vegetables and fruit are protective foods. जो सीरियल्स यानी कि जो अनाज हैं, दूध है और हरी पत्तेदार सब्जियां हैं, फ्रूट्स हैं, ये सारे प्रोटेक्टिव फूड कहलाते हैं। इन्हें खाकर हम डिसीज़ से यानी कि बीमारियों से बच सकते हैं क्योंकि इनमें विटामिन पाए जाते हैं और ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है।
नहीं तो अगर हम अच्छा हेल्दी खाना नहीं खाएँगे, प्रोटेक्टिव फूड नहीं खाएँगे तो हमें कोई भी बीमारी लग सकती है। और सबसे ज़्यादा ग्रीन वेजिटेबल्स खाना चाहिए, जैसे कि स्पाइनेच, कुकुम्बर यानी ककड़ी हो गई, पालक, ये सब चीज़ें। तो इनमें मिनरल्स और विटामिन्स बहुत ज़्यादा होते हैं, इसलिए ये fruits like banana, apple, orange etcetera are all are all protective foods. जो कि केला, एप्पल, ऑरेंज, ये सारे फ्रूट्स हैं, ये भी प्रोटेक्टिव फूड के अंदर आते हैं। और ये सब खाओ और अपने आप को हेल्दी रखो और डिसीज से फ्री रखो। नेक्स्ट है सोर्सेस ऑफ फूड, यानी खाना हमें कहाँ कहाँ से मिल सकता है। The main sources of food are plants and animal. जो हम खाना खाते हैं वो हम वो खाना हमें प्लांट्स से और एनिमल से, यानी कि पौधों से और जानवरों से मिलता है। तो अब हम देखेंगे आगे कि कौन से चीज़ें हमें प्लांट से मिलती है और कौन सी एनिमल से। Food we get from plant, वो भोजन जो हमें प्लांट से मिलता है, यानी कि हम जो पौधों से हमें मिलता है। तो फर्स्ट है फूड ग्रेन्स। फूड ग्रेन्स यानी कि अनाज, जैसे कि गेहूँ, चावल, ज्वार, बाजरा, ये सारे अनाज होते हैं, यानी कि फूड ग्रेन्स होते हैं। इनसे हमें हमारी मम्मा चपाती बनाती है, यानी कि रोटी बनाती है, बिस्किट बनती है, ब्रेड बनते हैं। इनके सबके आट आटे से, जैसे गेहूँ का आटा, आटे से रोटी बनेगी। तो ये सारे फूड ग्रेन्स यानी कि अनाज है, ये भी हमें प्लांट से मिलते हैं। सेकंड है पल्सेस यानी कि दालें। दालों में जैसे उड़द, मसूर, अरहर, ग्राम यानी कि चना की दाल, राजमा, ये सारी दालें हैं, ये भी हमें प्लांट से मिलती हैं। इडली, जैसे कि उड़द की दाल और चावल को मिला के इडली और डोसा बन सकता है, और इनकी सबकी सब्जी दालें भी बनती है। तो ये पल्सेस यानी ये दालें हैं। थर्ड है वेजिटेबल यानी कि सब्जियाँ। We eat green vegetable, they are good for health. हम हरी सब्जियाँ खाते हैं, ये हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी होती है। वेजिटेबल are eaten raw और कुक्ड। सब्जियाँ जो होती है वो हम पका कर खाते हैं, कच्ची नहीं खाते हैं। We eat different parts of plant as vegetable, मतलब हम जो प्लांट्स हैं उसके अलग अलग पार्ट्स को खाते हैं। जैसे कि ये है टर्निप है, turnip, carrot and radish are roots of plant. जो टर्निप है और गाजर मूली है, ये सब प्लांट्स की रूट्स हैं, यानी कि जड़ें हैं। हम इन्हें भी खाते हैं और कुछ की स्टेम्स भी खाते हैं, कुछ पौधों की हम स्टेम्स भी खाते हैं, यानी कि तना। Onion, ginger and potato are some underground stem that we eat. जो प्याज, अदरक और आलू होता है वो स्टेम्स होती है, यानी कि तना होती है, जिन्हें हम खाते हैं।
We eat leaves of some plants हम कुछ पौधों की पत्तियाँ भी खाते हैं, जैसे कि कैबेज यानी कि पत्ता गोभी, पालक और मिंट और मेथी, इन सब चीज़ों की हम पत्ती खाते हैं। अब फोर्थ है फ्रूट्स यानी कि फल, जैसे कि मैंगो, बनाना, एप्पल, ग्रेप्स यानी कि आम, केला, सेब, अंगूर, तरबूज, ये सब भी प्लांट से मिलते हैं। जाम, ये सब प्लांट से मिलते हैं। Some fruits like apple, pearl, plum, pear etcetera should be eaten with their skin. ये जो एप्पल होता है, पियर होता है, यानी कि जाम होता है, इन्हें हम छिलके सहित खाते हैं और बाकी के जैसे बनाना है इनका हम छिलका निकाल कर खाते हैं। और फिफ्थ है स्पाइसेस यानी कि मसाले। We get spices like chilli, clove, black pepper, cumin, ginger and turmeric from plant. हम जो घर में मसाले, सब्जियों में जो मसाले डालते हैं वो भी हमें प्लांट से मिलते हैं, जैसे कि लाल मिर्ची, चिली यानी लाल मिर्ची, लौंग, ये सब चीज़ें हमें, और जैसे जिंजर है, ये सब भी प्लांट से मिलती है। और ये इन्हें ऐड करने से, मतलब इन मसालों को ऐड करने से खाना बहुत टेस्टी बनता है। अभी हमने देखा कि हमें प्लांट से कौन कौन से फूड्स मिलते हैं। अब हम देखेंगे food we get from animal. अब हम देखेंगे कि एनिमल से हमें क्या क्या मिलता है। तो फर्स्ट है एग एंड फ्लैश यानी कि अंडा और मांस। तो ये किससे मिलेगा हमें? ये एनिमल से मिलेगा। We get eggs and flesh from hen and duck यानी हमें अंडे कहाँ से मिलते हैं? मुर्गी से और डक से। और कुछ लोग होते हैं जो फ्लैश ऑफ गोट यानी बकरी का मांस भी खाते हैं, फिश खाते हैं और अन्य जानवरों को भी खाते हैं। तो जो जो लोग people who eat food obtained from plant are called vegetarian. जो पौधों से मिला हुआ खाना खाते हैं वो लोग वेजिटेरियन कहलाते हैं। जो सिर्फ पौधों से जो आता है जैसे कि फ्रूट्स, वेजिटेबल्स ये खाते हैं वो वेजिटेरियन कहलाते हैं। और जो पीपल यानी जो लोग एग, मीट, फिश ये सब चीज़ें खाते हैं वो नॉन वेजिटेरियन कहलाते हैं। नेक्स्ट है मिल्क यानी कि दूध। We get milk from cow, buffalo, goat and etcetera. यानी दूध हमें गाय से, भैंस से, बकरी से, इन सबसे मिलता है। और जो दूध होता है उसमें विटामिन्स, प्रोटीन और मिनरल्स बहुत होता है, इसलिए ये कंप्लीट फूड कहलाता है। Milk is a complete food क्योंकि इसमें प्रोटीन और विटामिन और मिनरल्स बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में होते हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा कैल्शियम भी पाया जाता है जिससे हमारी हड्डियाँ और दांत मजबूत बनते हैं। इसलिए बच्चों को कहा जाता है कि रोज़ उन्हें एक गिलास दूध पीना चाहिए। Milk is also used in making food product like cheese, butter, curd and ghee. दूध से ही जो घी होता है, चीज़ होता है, यानी मक्खन, दूध, दही, ये सब बनता है, घी बनता है।
और ये भी दूध कहाँ से हमें मिलेगा? एनिमल से। अब हम पढ़ेंगे गुड ईटिंग हैबिट्स, मतलब खाने के अच्छे अच्छी आदतें। तो हमारे हमें हमेशा अच्छी आदत आदतें रखनी चाहिए खाना खाने के लिए। तो हम देखते हैं कौन कौन सी होती है। हमें खाना एक फिक्स टाइम पर खाना चाहिए। खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद हमें हा, अपने हाथों को अच्छी तरह से वॉश करना चाहिए, इन्हें धोना चाहिए। और हमेशा फ्रेश खान फ्रेश क्लीन और अच्छे से पका हुआ खाना चाहिए। मतलब बासी खाना हमें नहीं खाना चाहिए, क्योंकि stale and uncovered food can make us ill. जो स्टेल यानी बासी खाना होता है और बिना ढका हुआ खाना, मतलब जो जो ढका हुआ नहीं होता है, वो अगर हम खाएंगे तो हम बीमार भी पड़ सकते हैं। इसलिए हमें हमेशा कवर्ड और अच्छे से पका हुआ क्लीन खाना खाना चाहिए। और हमें ज़्यादा खाना भी नहीं खाना चाहिए। We should not over eat, मतलब हमें ज़्यादा खाना नहीं खाना चाहिए। We should eat only when we feel hungry. जब हमें भूख लगे तभी हमें खाना खाना चाहिए। और खाने को कभी भी वेस्ट नहीं करना चाहिए। बच्चे लोग खाना बहुत सारा छोड़ते हैं तो खाने को वेस्ट भी नहीं करना चाहिए। और खाना खाते समय थोड़ा सा पानी पीना चाहिए। Water help us to digest food. जो पानी होता है वो हमें हमारा खाना पचाने में, डाइजेस्ट करने में बहुत हेल्प करता है। तो आपको ये ईटिंग हैबिट्स अपनानी चाहिए। इसी के साथ ये चैप्टर फिनिश होता है।